हेलो बच्चों, नमस्कार। जैसा कि हमने रेडॉक्स वाला पार्ट कंप्लीट कर लिया है, जिसको हम mole Concept 2 बोलते हैं। एक्चुअल में तीन पार्ट में था ये mole, mole 1, mole 2 और mole 3। mole 1 मतलब बेसिक mole Concept, एनसीईआरटी का chapter number 1, some basic concept of chemistry. उसके बाद आता है आपका रेडॉक्स, मतलब आपका क्या था, mole 2। रेडॉक्स रिएक्शन मतलब mole 2 है ये। एनसीईआरटी 11th का पार्ट 2 का पहला चैप्टर था रेडॉक्स। अब इन दोनों चैप्टर से मिला के कुछ इंपॉर्टेंट चीजें निकल के आती, जैसे titration, तो उसको मैं क्या करता हूं, mole Concept 3 में रखता हूं। समझ गए बात को? और जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि अभी कुछ समय से फ्रीक्वेंसी थोड़ी कम हो गई थी लेक्चर की, क्योंकि मैं क्रैश कोर्स वाले बच्चों पर ध्यान दे रहा था थोड़ा सा, क्योंकि उनके एग्जाम थे तो उनका कराना था मुझे सिलेबस पहले, मतलब उनका रिवीजन कराना था, क्योंकि जहां वो पढ़ते थे वहां तो उनका रिवीजन कराया ही नहीं गया। तो बच्चों ने मुझसे ही किया, कहा कि सर आप ही रिवीजन करा दो, तो मैंने उनका अच्छे से रिवीजन कराया और उसका रिजल्ट ये रहा कि अपना रिजल्ट बहुत अच्छा आया, बच्चों ने अच्छे परसेंटाइल स्कोर किए और neet में एक्सपेक्टेड मार्क्स भी बहुत अच्छे आने वाले हैं बच्चों के। ठीक है, तो अब अपन क्या है, इलेवेंथ और ट्वेल्थ जो हमारे दो सेक्शन होते हैं उस पर मेन फोकस करना है। ठीक है, क्योंकि मैं उन लोगों का करवा चुका हूं और उन लोगों का पेपर भी हो चुका है, क्रैश कोर्स का पूरा कंप्लीट भी हो गया ड्रॉपर वाले बच्चों का। तो अब जो अपना मेन फोकस रहेगा वो रहेगा इलेवेंथ और ट्वेल्थ पर। तो आप लोग बिल्कुल भी टेंशन ना लें। आप लोगों ने भी र्यूमर सुने होंगे, कई लोग होते हैं भाई अननेसेसरी बैठे बैठे र्यूमर फैलाते हैं कि सिलेबस स्लो चल रहा है, अब क्या होगा, अब क्या होगा। भाई अभी तक आपने अगर मुझसे जितने चैप्टर पढ़े हैं वो आपको अगर अच्छे से समझ में आ गए हैं तो आगे भी आपको चैप्टर समझ में आएंगे। बस अब होगा क्या, नंबर ऑफ लेक्चर्स अपने बढ़ जाएंगे, ऑब्वियसली बढ़ जाएंगे ना, मैं फ्री हो गया हूं वहां से तो यहाँ लेक्चर बढ़ जाएंगे। और मेन चीज क्या है, वो लोग इस चीज के बारे में बात कर रहे हैं जिनने अपनी पूरी जिंदगी में पूरा सिलेबस नहीं पढ़ाया है, है ना, या उनका सिलेबस कभी आज तक कंप्लीट नहीं हुआ है, भले ही कितने भी साल का लोगों को एक्सपीरियंस हो। समझ गए बात को जो मैं कहना चाह रहा हूं? तो आप लोग बिल्कुल कॉन्फिडेंट रहें, बिल्कुल मतलब मोटिवेटेड रहें, और मैं आपके साथ हमेशा हूं, कोई दिक्कत नहीं है। आप बिल्कुल त-, अच्छे तरीके से अपन सारी चीजें कवर करें, करेंगे। और अभी तक जो अपन ने कवर करी है उससे भी आपको अंदाजा लग गया होगा कि मैं कोई भी टॉपिक स्किप नहीं कराता हूँ, मैं सारे टॉपिक बढ़िया तरीके से कवर कराता हूँ। जो मुझे लगता है कि ये बेस्ट पॉसिबल वे है और इसमें इस टॉपिक में इतने क्वेश्चन होने चाहिए तो मैं उतने क्वेश्चन कराता हूँ। कभी आप देखना मेरा लेक्चर पूरा थ्योरी बेस्ड नहीं होता है। कई लोग क्या करते हैं, थ्योरी थ्योरी पढ़ा देते हैं, चैप्टर खत्म, सिलेबस खत्म, वाह। ऐसे नहीं करना भाई। वो टीचर अपने आप को टीचर ही क्यों बोल रहे हैं? अगर आप थ्योरी के साथ साथ न्यूमेरिकल कराते हैं, फिजिकल की स्पेशली बात कर रहा हूं, थ्योरी के साथ साथ न्यूमेरिकल बहुत जरूरी है ना, तब आप समझोगे कैसे, है ना। तो मैं वही कह रहा हूं कि मेरे जितने भी पुराने लेक्चर्स आए हैं आप देखोगे थ्योरी के साथ साथ मैंने क्वेश्चन भी कराए हैं, तो लेक्चर की क्वांटिटी भी बढ़ जाएगी, नंबर बढ़ जाएंगे। क्यों? क्योंकि मैं आपको प्रैक्टिस भी करा रहा हूं। अगर मैं सिर्फ थ्योरी थ्योरी पढ़ा दूं तो दो चार, दो चार लेक्चर में हर चैप्टर हो जाएंगे भाई, चार पांच लेक्चर से ज्यादा की थ्योरी नहीं रहती है। लेकिन उसमें मुझे न्यूमेरिकल भी कराने होते हैं ताकि आ, आपकी अंडरस्टैंडिंग बने।
आप चीजों को समझें, ठीक है। तो बिल्कुल टेंशन लेने वाली बात नहीं है, अपन खड़े हैं आपके साथ और सिलेबस बिल्कुल टाइम से कंप्लीट होगा, ठीक। तो चलो स्टार्ट कर लेते हैं, जल्दी शुरू करेंगे तभी तो टाइम से कंप्लीट होगा। तो ज्ञान की बात है खत्म, अब बिल्कुल ध्यान से समझना जरा। titration अपने आप में ही थोड़ा खतरनाक टॉपिक माना जाता है, लेकिन आप मुझसे पढ़ लो, अच्छे से पढ़ लो और बढ़िया तरीके से क्वेश्चन लगाओ तो आपको बहुत आसान लगने लगेगा, ठीक। तो titration पढ़ने से पहले थोड़ा बेसिक्स के बारे में समझना होगा, जैसे नॉर्मेलिटी क्या होती है। तो नॉर्मेलिटी की बेसिक डेफिनेशन लिखेंगे और मेन चीज क्या है, जो लेक्चर आपके सामने आ रहा है ना, जब आप लेक्चर देख रहे हो तो हवा में लेक्चर नहीं देखना, आपको कॉपी और पेन लेके बैठना है और जैसे जैसे मैं पढ़ाते जा रहा हूं वैसे वैसे आपके नोट्स भी बनते जाने चाहिए, ठीक। चलो स्टार्ट करते हैं। नॉर्मेलिटी डेफिनेशन ये है कि the number of, the number of gram equivalent, the number of gram equivalent present per litre of the solution, per litre of the solution, मतलब एक लीटर में कितने ग्राम इक्विवेलेंट प्रेजेंट है। अच्छा, थोड़ा मिलता जुलता नहीं लग रहा ये नॉर्मेलिटी मोलैरिटी? हाँ बिल्कुल सही सोच रहे हैं आप। मोलैरिटी क्या था? Number of moles per litre, और ये क्या है? Number of gram equivalent per litre. मतलब ग्राम इक्विवेलेंट क्या होता है, ये एक तरीके से मोल जैसा ही है। आप मुझे बताओ मोल कैसे निकालते थे, बताना जरा, मोल कैसे निकालते थे? मोल निकलता था weight upon molecular weight, atom होता था तो atomic weight, ऐसी मोल निकालते थे। बस यहां पर एन ना लिख के हम लिखते हैं number of, number of gram equivalent, ये लिखते हैं। और यहां वेट अपॉन molecular weight ना लिख के लिखते हैं यहां पर equivalent weight. और equivalent weight निकालना हमने बहुत अच्छे से सीखा है, किसमें? रिडॉक्स में, मोल टू में, ठीक। तो नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट निकलते हैं वेट अपॉन equivalent weight से। तो आप मुझे बताओ नॉर्मेलिटी का फॉर्मूला क्या हो जाएगा? नॉर्मेलिटी यहां से कैपिटल एन जो आएगी वो आएगी क्या? Number of gram equivalents, number of gram equivalents divided by volume in litres, यही लिखोगे आप नॉर्मेलिटी को। अब मैं क्या कर रहा हूं, आपके लिए थोड़ा और आसान कर देता हूं। क्यों? मोलैरिटी निकालना हमें आसान लगता है और हमने एन फैक्टर भी पढ़ रखा है, तो मोलैरिटी और एन फैक्टर का एक रिलेशन होता है जो नॉर्मेलिटी से कनेक्टेड है। कैसे? ध्यान से समझना जरा। मैं नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट को यहां से वेट अपॉन equivalent weight लिख रहा हूं, ध्यान से देखते जाना। तो वेट अपॉन equivalent weight और into volume in litres, volume of solution in litres, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूं, यहां equivalent weight का फॉर्मूला बताना जरा क्या होता है। equivalent weight होता है molecular weight divided by N factor, ये लिखते हो। एटम होता तो atomic weight by N factor, तो वो मैं यहां पुट कर रहा हूं, तो कैसा दिखेगा? Normality N is equal to weight upon equivalent weight को क्या लिखूंगा? Molecular weight upon N factor और इनटू वॉल्यूम इन लीटर्स। सही जा रहे हैं बिल्कुल।
अब एन फैक्टर को ऊपर ले जाओ तो ऐसा दिखेगा, normality is equal to weight upon molecular weight, और एन फैक्टर ऊपर चला गया और इनटू क्या कर दिया मैंने, वॉल्यूम इन लीटर्स। देखते जाओ, स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूं, डायरेक्ट नहीं लिख रहा हूं, एक एक चीज समझ में आनी चाहिए। वेट अपॉन molecular weight, ये क्या हो गया बेटा, ये हो गया तुम्हारे मोल्स। क्या हो गए, मोल्स। तो normality is equal to mole into N factor upon volume in litre, और मोल अपॉन वॉल्यूम क्या बन गया, मोल अपॉन वॉल्यूम बन गया मोलैरिटी इनटू एन फैक्टर। और एन फैक्टर हम बहुत अच्छे से सीख चुके हैं, चाहे एसिड हो, बेस हो, सॉल्ट हो, रिडॉक्स रिएक्शन हो, उसमें भी कोई भी हो, ठीक। तो ये फॉर्मूला आप ध्यान रखना, normality is equal to molarity into N factor, ये कई बार आपको यूज करना पड़ेगा, समझ गए। और नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट के दो रिलेशन बने क्या, number of gram equivalent weight upon equivalent weight भी होता है, और यहां से भी मैं लिखना चाहूं तो नॉर्मेलिटी इंटू वॉल्यूम लिख सकता हूं। तो मैं क्या लिख रहा हूं, अब आप क्या करो, जो भी मैं इंपॉर्टेंट फॉर्मूले लिख रहा हूं उस पर आप स्टार लगा लेना। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर्मूले लिखवाऊंगा मैं आपको, तो एम आई स्टार लगा के इसको बॉक्स में बंद कर लेना। दूसरी चीज क्या है, number of, number of gram equivalent. Number of gram equivalent कैसे निकलते हैं, ये निकलते हैं वेट अपॉन equivalent weight से, ये फॉर्मूला है। या मैं क्या लिख सकता हूं, normality into volume, normality into volume in litres, ये लिख सकता हूं। और अगर इसको और इजी वे में लिखना है तो वहां पर हम फॉर्मूला जिस फॉर्म में याद रखेंगे, एम आई स्टार लिखेंगे, क्या बॉक्स में बंद करना है इसको, number of gram equivalent is equal to, मैं यहां क्या लिख दूं, equivalent weight को molecular weight by N factor, N factor ऊपर चला जाएगा और weight upon molecular weight mole बन जाएगा, तो मोल इंटू एन फैक्टर। और यहां नॉर्मेलिटी क्या लिख दूं, मोलैरिटी इंटू एन फैक्टर, तो molarity into N factor into volume in litres. तो आपको जो फॉर्मूले ध्यान रखने हैं इतने सारे, जो मैंने पूरा का पूरा जो आपको करके बताया, सॉल्व करके बताया, सिर्फ दो चीजें ध्यान रखनी है, एक ये और एक ये, इससे काम हो जाएगा आपका। तो आप क्या करो, इसको बॉक्स में बंद कर लो और इसको बॉक्स में बंद कर लो। समझ गए बात को? अरे बहुत आसान है, कोई ऐसा टफ चीज नहीं है, बहुत सिंपल चीज है। Normality is equal to molarity into N factor, पहला फॉर्मूला। दूसरा number of gram equivalent is equal to mole into N factor is equal to molarity normality into volume in litres. समझ गए बात को? तो अच्छे से ये फॉर्मूले नोट करो, फिर मैं अब इसको, इसके न्यूमेरिकल आपको करके बताता हूं नॉर्मेलिटी से रिलेटेड। अच्छा मुझे एक चीज और बता दो, फिर नोट करना। ये जो नॉर्मेलिटी है टेम्परेचर डिपेंडेंट है कि इंडिपेंडेंट है? वॉल्यूम आ रहा है मतलब टेम्परेचर डिपेंडेंट। तो यहां पर अपन फिर से एक स्टार वाला पॉइंट लिखेंगे, क्या बॉक्स में बंद कर लेना इसको, क्या normality is temperature dependent concentration term, ये भी तो एक कॉन्सेंट्रेशन टर्म है, डिपेंडेंट, ठीक है। तो इसको भी बॉक्स में बंद कर लेना, क्योंकि जब आप रिवीजन करोगे ना तो रिवीजन के टाइम पे ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फॉर्मूले पढ़ोगे और आगे बढ़ते जाओगे ऐसा, ठीक है। तो नोट करो इसको, फिर न्यूमेरिकल करते हैं।
चलो आगे बढ़ते हैं। अब कुछ क्वेश्चन समझ लो आप किस तरीके के आपको मिलेंगे। जैसे Normality पूछ लेंगे, ग्राम इक्विवेलेंट पूछ लेंगे, बहुत आसान है निकालना। देखना क्या पूछा है आपसे, फाइंड Normality ऑफ इतने ग्राम ऑफ CaOH whole twice in 5 ml solution. बहुत सिंपल। आप क्या करो, कभी भी आपसे Normality पूछे ना तो आप Normality मत निकालो। ये क्या बोल दिया सर आपने? हाँ सही बोला, Normality पूछे तो Normality मत निकालो, मोलैरिटी निकालो, ताकि हम मोलैरिटी इंटू एन फैक्टर करके Normality डायरेक्ट लिख दें। तो आप क्या है वो वाले रास्ते से बच जाओगे ग्राम इक्विवेलेंट वाले निकलने से, ठीक है। तो आपके लिए बता रहा हूं मैं बहुत आसान तरीका, क्या मोलैरिटी निकालना है। तो मोलैरिटी कैसे निकल लेंगे? Moles divided by volume in litre, moles of solute divided by volume of solution in litre. Mole निकाल लो इसके जरा, mole कितने आ जाएंगे? 0.74 डिवाइडेड बाय CaOH whole twice का molecular weight निकालोगे तो 74 आएगा। इतना तो आपको निकालना आना चाहिए। कैल्शियम का 40 होता है atomic weight और इसका 16 और 117 इंटू 2, 34 और प्लस 40, 74। ये आ गया आपके पास 10 की पावर माइनस टू। mole आ गए। मोलैरिटी कैसे निकालोगे? mole 10 की power minus two upon volume of solution in litre. ML में कितना दिया है? 5, तो लीटर में कितना हो जाएगा? 5 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री। क्यों? 1 M L is equal to ten की पावर माइनस थ्री लीटर, आपको पता ही है। चलो देखो जरा क्या आ गई मोलैरिटी। 10 की पावर माइनस थ्री ऊपर जाएगा, 10 की पावर प्लस थ्री, उसमें से माइनस टू कम होगा, 10 बचेगा बाई फाइव, मतलब 2 आ गया। मोलैरिटी 2 आ गई। तो अब बता दो मुझे Normality क्या आएगी। Normality का फॉर्मूला होता है क्या? मोलैरिटी इंटू एन फैक्टर, और मोलैरिटी कितनी है? 2, N factor C A O H whole twice का। आप देखो अब कहानी आपकी एन फैक्टर की आ गई। अगर आपको एन फैक्टर नहीं पता तो रिडॉक्स वाले लेक्चर में जाओ, जहां मैंने एन फैक्टर निकालना सिखाया है, वहां से सीख के वापस आओ, फिर दोबारा से यहीं देखो, है ना। C H whole twice base है और इसका एन फैक्टर क्या है? 2। कुछ नहीं दिया होता है तो हम एन फैक्टर मैक्सिमम मानते हैं 2, ठीक है। अदरवाइज इसका और क्या क्या हो सकता था, रिएक्शन दे देते तो 1 भी हो सकता था, 2 भी हो सकता था, लेकिन रिएक्शन नहीं दी, सिर्फ कंपाउंड दिया है तो मैक्सिमम लेते हैं, मतलब 2। तो 2 इंटू टू कितना हो गया? 4। सिंपल मैथ्स भी सिखाई जाएगी आपको यहाँ पे, है ना। <laughs> इतना तो पता ही होगा आपको। चलो आगे बढ़ते हैं। Find gram equivalent of 3.65 gram HCl। अब देखो इसमें डायरेक्ट ग्राम इक्विवेलेंट पूछा है ना, तो आप ग्राम इक्विवेलेंट मत निकालो, mole निकालो, ताकि हम mole इंटू एन फैक्टर लगा देंगे। समझ गए बात को कैसे अप्लाई करना है? तो mole निकाल लेना जरा, क्या होता है? Weight upon molecular weight. Weight क्या है? 3.65, molecular weight इसका 35.5 प्लस 1, 36.5। सॉल्व किया, 0.1 आ गया, ठीक है। mole आ गए, इसका एन फैक्टर बता देना, ये क्या है? एसिड। एसिड कितने H प्लस दे रहा है? HCl एक H प्लस देगा तो एन फैक्टर इसका 1। तो नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट्स या ग्राम इक्विवेलेंट, देखो कभी ग्राम इक्विवेलेंट लिखा हो या नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट, ध्यान से सुनना क्या बोल रहा हूं। नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट लिखें या ग्राम इक्विवेलेंट लिखें, वो क्या होता है? सेम ही होता है, ठीक है। क्या होता है? Mole into N factor. Mole कितने? 0.1, एन फैक्टर कितने? 1, आंसर कितना? 0.1। समझ गए? एक क्वेश्चन और कर रहा हूं मैं आपको यहां पर, ध्यान से लिखो जरा। क्या? Find Number of gram equivalents, find number of gram equivalents. Gram equivalent लिखो या नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट, बात बराबर है। Gram equivalents of point two, of fifty M L of fifty M L of point two molar H two S O four. ठीक है, एक क्वेश्चन और कर लेते हैं। ग्राम इक्विवेलेंट निकालना है, मुझे क्या दिया, मोलैरिटी दी है, और क्या दिया है, वॉल्यूम दिया है, और मुझे एच टू एस ओ फोर का एन फैक्टर पता है टू। देखो तो नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट आपके आ जाएँगे molarity into N factor into volume in litre, इसी से निकालोगे। अब मोलैरिटी कितनी है आपकी, पॉइंट टू, एन फैक्टर कितना है H two S O four का टू, वॉल्यूम कितना है फिफ्टी एम एल, तो इसको मैं कन्वर्ट कर लूं लीटर में, टेन की पावर माइनस थ्री। अब आप बताओ जरा फिफ्टी इंटू टू कितना होता है, हंड्रेड, और हंड्रेड इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, पॉइंट वन बचेगा, मतलब टेन की पावर माइनस वन बचेगा, पॉइंट वन इसमें मल्टीप्लाई कर दो तो पॉइंट जीरो टू आ जाएगा। अब ध्यान से सुनो जरा, अगर मुझे इसी में मिली इक्विवेलेंट निकालने होते, ध्यान से समझना क्या बोल रहा हूं मैं, एम आई स्टार लगाएँ, क्या, milli equivalent, milli equivalent is equal to gram equivalent into thousand. Gram equivalent में थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दो, मिली इक्विवेलेंट आ जाएगा। समझ गए बात को? तो ग्राम इक्विवेलेंट कितने, पॉइंट जीरो टू। मिली इक्विवेलेंट का मतलब एक तरीके से अगर वॉल्यूम एमएल में होता तो सीधा है ना, तो कितना आ जाएगा बताओ जरा। ग्राम इक्विवेलेंट कितने हैं, पॉइंट जीरो टू, तो मिली इक्विवेलेंट क्या आ जाएँगे, milli equivalent is equal to point zero two into thousand, तो ये कितना हो गया आपका ट्वेंटी, तो twenty milli equivalent H two S O four. समझ गया बात को जो मैंने लास्ट में चीज बताई। तो कभी-कभी अगर क्वेश्चन में आपको मिली इक्विवेलेंट दे दें या निकलवा लें, तो मिली इक्विवेलेंट का सिर्फ इतना सा मतलब है कि वॉल्यूम एमएल में होगा, किसमें होगा, एमएल में होगा। फिर सुन लो, मिली इक्विवेलेंट और ग्राम इक्विवेलेंट में क्या फर्क है। ग्राम इक्विवेलेंट जब निकालते हैं तो वॉल्यूम यहां लीटर में रखते हैं, और अगर मिली इक्विवेलेंट निकालना है तो वॉल्यूम एमएल में रखना है, और ड-, ऐसे कन्वर्ट करना है तो ग्राम इक्विवेलेंट इंटू थाउजेंड कर दो। ठीक, तो ये फॉर्मूला भी बॉक्स में बंद कर लो, कभी मिली इक्विवेलेंट निकालना हो तो ग्राम इक्विवेलेंट इंटू थाउजेंड, या आप वॉल्यूम सीधा एमएल में ही रख देते तो ये ग्राम इक्विवेलेंट सीधा मिली इक्विवेलेंट हो जाता। मतलब सीधी सी बात है, मिली इक्विवेलेंट मतलब वॉल्यूम इन एमएल, ग्राम इक्विवेलेंट मतलब वॉल्यूम इन लीटर। ठीक है, फटाफट से इसको नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो तो अब आगे बढ़ते हैं और नॉर्मेलिटी के कुछ केसेस समझ लेते हैं। ठीक है, तो नॉर्मेलिटी के केसेस क्या हैं, डिफरेंट केसेस ऑफ नॉर्मेलिटी लिख रहा हूं मैं। ठीक है, डिफरेंट केसेस ऑफ Normality जैसे हमने मोलैरिटी में पढ़ा था वैसे ही नॉर्मेलिटी में है। क्या? पहला normality, normality on dilution, normality on dilution मतलब आप क्या करोगे, मेरे पास कोई पर्टिकुलर सॉल्यूशन है तो मैं उसमें और पानी मिला दूंगा, और पानी मिला दूंगा तो वॉल्यूम चेंज हो जाएगा आपका, लेकिन नंबर ऑफ मोल्स या number of gram equivalent change नहीं होते हैं। तो मैं क्या लिखता हूं, नॉर्मेलिटी ऑन डाइल्यूशन के लिए हमें लगाना है N one V one, N one V one is equal to N two V two. अब ये क्या है, एन वन है normality, normality before dilution, before dilution मतलब डाइल्यूशन से पहले की नॉर्मेलिटी है ये। We one क्या है, volume, volume before dilution. N two क्या है, नॉर्मेलिटी, नॉर्मेलिटी आफ्टर डाइल्यूशन मतलब पानी मिलाने के बाद क्या हुआ, क्या नॉर्मेलिटी हुई, ठीक है। और वॉल्यूम we to क्या है, वॉल्यूम आफ्टर डाइल्यूशन, समझ गए। तो N one V one equal to N two V two लगाना है आपको। अब आप इसमें ऐसा लगा सकते हो, देखो सॉल्यूशन तो मेरे पास सेम ही है, अगर सॉल्यूशन मेरे पास वही है तो जो सॉल्यूट है वो तो वही है, और सॉल्यूट वही है तो N one V one is equal to N two V two करके मैं ऐसे भी लिख सकता हूं क्या, M one V one N factor one और is equal to M two into V two into N factor two, और एन फैक्टर क्या होंगे, सेम, क्यों, सॉल्यूट तो मेरे पास सेम ही है, तो एन फैक्टर वन और एन फैक्टर टू सेम रहेंगे, तो ये काट के मैं ये लिख सकता हूं क्या, M one V one is equal to M two V two. तो कभी अगर आपसे मोलैरिटी ऑन डाइल्यूशन भी पूछ ले तो आप यही लगा दिया करो, नॉर्मेलिटी पूछे तो भी आप ऐसे लिख दिया करो। ध्यान से देखना जरा क्या पूछ रहे हैं, what is the normality of resulting solution obtained by dilution of 200 ml of 0.2 molar HCl, ठीक है। तो मैं आपको इस फॉर्मूले से लिख के करवाऊंगा, बाकी ऐसा भी हो सकता है मैं इससे करवा रहा हूं, ध्यान से देखना। एन वन क्या है, मुझे मोलैरिटी दी है तो नॉर्मेलिटी निकाल लो। N one is equal to क्या होगा, मोलैरिटी क्या है 0.2 और एन फैक्टर क्या है 1। फिर से सुनो, normality is equal to molarity into N factor, ये किया, मोलैरिटी 0.2 है और एन फैक्टर इसका 1 है, तो मोलैरिटी इंटू एन फैक्टर क्या आ गई, नॉर्मेलिटी कितना आ गई 0.2, सही है। इनिशियल वॉल्यूम वी वन क्या है, 200 एम एल है, तो या तो आप वॉल्यूम को दोनों को एम एल में रखो या लीटर में रखो, ठीक है। और यूजुअली एम एल में दिया जाता तो मैं एम एल में रखा हूं, तो वी वन दो सौ एम एल है, एन टू मुझे निकालना है और we to क्या है, 1 लीटर को कन्वर्ट कर लो भाई, ये एम एल में तो ये भी एम एल में, 1 litre is equal to thousand M L. समझ गए बात को, बहुत आराम आराम से समझो। अब लगा रहा हूं मैं N one V one is equal to N two V two. N one क्या है पॉइंट टू, we one क्या है दो सौ, एन टू निकालना है, we to क्या है थाउजेंड। दो सौ से ये कट गया कितनी बार, 5 बार, 200 से कट गया कितनी बार, 5 बार। और एन टू क्या आ गया आपका, बताओ जरा, पांच को इधर ले जाऊं तो पॉइंट टू बाई फाइव, ये आपका आंसर है। तो कितना हो जाएगा ये पॉइंट जीरो फोर, सही है। तो पॉइंट जीरो फोर नॉर्मल आपका फाइनल आंसर है, पॉइंट जीरो फोर नॉर्मल। और डाइल्यूशन करने पर नॉर्मेलिटी कम होती है, मोलैरिटी भी कम होती थी, ठीक है, तो कम हो गई। पहले पॉइंट टू थी, डाइल्यूशन किया तो पॉइंट जीरो फोर हो गई, ठीक है, बहुत सिंपल है। अगला देखो जरा सेकंड, दूसरा केस क्या है, नॉर्मेलिटी ऑन डाइल्यूशन के बाद अगला है normality on mixing. Normality on mixing. अब मुझे एक बात बताओ, अगर मुझे दोनों एसिड दे रखे हैं तो मैं ऐड करूंगा, दोनों बेस दे रखे हैं तो ऐड करूंगा, एक एसिड एक बेस दे रखा है तो मैं माइनस करूंगा। क्या करूंगा, जो मैं मोलैरिटी का फॉर्मूला लिखता था वैसा ही नॉर्मेलिटी का आएगा। क्या, normality on mixing is equal to N one V one plus minus N two V two, यहां मॉड लगा दिए क्योंकि आपको नेगेटिव वैल्यू नहीं लेनी है, ठीक, divided by V one plus V two. अब सुनो जरा मैं क्या बोल रहा था, प्लस कब लगेगा, ऊपर न्यूमरेटर में प्लस कब लगेगा, जब दोनों एसिड या दोनों बेस हो, समझ गए। माइनस कब लगेगा, जब एक एसिड और एक बेस हो। नीचे मत माइनस लगा देना, वॉल्यूम तो ऐड ही होते हैं ना, चाहे एसिड हो चाहे बेस हो, ऐसी गलती मत कर देना। तो normality on mixing is equal to, ये आपका फॉर्मूला बन गया, अगर दोनों एसिड हैं तो प्लस, दोनों बेस हैं तो प्लस, एक एसिड एक बेस तो माइनस। एक क्वेश्चन करके बता रहा हूं, नॉर्मेलिटी ऑन मिक्सिंग, ठीक है। आप मुझे इसमें एन वन बता दो पहले, एन वन क्या है इसका, एन वन क्या आएगा, मोलैरिटी कितनी है point two into N factor H two S O four का टू, तो पॉइंट फोर आ गया एन वन। यहां एन वन बता, एन टू बता दो, N two is equal to क्या, मोलैरिटी पॉइंट टू और इसका एन फैक्टर वन, मतलब ये पॉइंट टू, तो ये पॉइंट फोर पॉइंट टू आ गया N one N two. V one है ये और we to है ये। चलो स्टार्ट करो, ये क्या है, एसिड है, ये क्या है, बेस है, ये तो आप पहचानना जानते हो कौन एसिड कौन बेस, तो बीच में क्या लगेगा, माइनस लगेगा, ध्यान से देखना। Normality on mixing is equal to N one V one, N one कितना है पॉइंट फोर, वी वन कितना है सौ, वॉल्यूम के एमएल में ही रखो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि ऊपर नीचे दोनों जगह एमएल में ही रहेगा। माइनस लगाऊंगा, यहां नॉर्मेलिटी क्या है पॉइंट टू और वॉल्यूम क्या है सौ, मॉड लगा दूंगा, divided by V one plus V two, सौ प्लस सौ दो सौ। समझ गए बात को कैसे लगाना है, बहुत सिंपल है। अगला इसको सॉल्व कर लो जरा, क्या आ रहा है, पॉइंट फोर इंटू हंड्रेड कितना हो गया चालीस और माइनस बीस डिवाइड बाय दो सौ, तो twenty by two hundred, one by ten मतलब पॉइंट वन। सिंपल मैथ्स है भाई, है ना, one by ten point one. तो नॉर्मेलिटी ऑन मिक्सिंग क्या होता है, जब कभी भी आप दो एसिड मिक्स करो या दो बेस मिक्स करो या एक एसिड एक बेस मिक्स करो, तो आप नॉर्मेलिटी ऑन मिक्सिंग निकाल सकते हो। इस तरीके से आपको फॉर्मूला अप्लाई करना है। समझ गए बात को? तो फिर से मैं आपसे बोल रहा हूं कि जितने भी लेक्चर अपन पढ़ रहे हैं वो सारे के सारे हम बच्चे डिटेल में पढ़ रहे हैं।
ऐसा नहीं कि सिलेबस खत्म कराने के चक्कर में कोई चीज स्किप हो जाए। मैं पहले ही बोल रहा हूं आपसे कि आपके पास जो नोट्स हैं, जैसे chemical bonding, periodic table, atomic structure, mole one, mole two, mole three, जितना भी लेक्चर अपन जो कर रहे हैं ना, जो आपके पास नोट्स आ रहे हैं इसके, जितने हम चीजें पढ़ रहे हैं, वो मैक्सिमम टीचर छुड़वाते हैं उनमें से कुछ ना कुछ, आप ये ध्यान रखो। तो अपन जो चीजें कवर कर रहे हैं ना, वो पूरा डिटेल में कवर कर रहे हैं। मतलब मेन आपकी चीज पता है क्या है, मेन आप ये सोचो कि हमसे क्वेश्चन बन रहे हैं कि नहीं बन रहे हैं। अगर आपसे क्वेश्चन बन रहे हैं मतलब बहुत बढ़िया चीज है, अगर नहीं बन रहे हैं तो थोड़ी सी प्रैक्टिस करोगे बनने लगेंगे। लेकिन ऐसा आप कभी फील नहीं करोगे कि अच्छा ये मैंने कभी सुना ही नहीं, मतलब ये तो मेरी गारंटी है कि आपको ऐसा कभी फील नहीं होगा अच्छा सर ये क्या होता है, ऐसा कभी आप नहीं करोगे, क्योंकि जो भी सिलेबस में रिलेटेड चीजें हैं वो मैं आपको सारी की सारी करवाऊंगा और बहुत अच्छे से करवाऊंगा, ठीक है। बस कॉन्फिडेंस रखो अपने ऊपर भी और मेरे ऊपर भी। अगर आपने मेरे पास एडमिशन लिया है इसका मतलब क्या है, इसका मतलब सीधा यही है कि आप मुझ पर भरोसा करते हो और मैं आपका भरोसा कायम रखूंगा, सीधी सी बात है ना। तो मैं आपको बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाऊंगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। किसी के बस यह है बहकावे में ना आए, मेरा कहना यह है कि कोई भी टीचर, कोई दूसरा टीचर आपको कुछ बोले, उससे क्या है आपका ही करियर खराब हो जाएगा ना, क्योंकि वो जो वो टीचर जो बोल रहा है वो कभी खुद नहीं पूरा पढ़ाया हुआ है, उसने कभी पूरा सिलेबस नहीं कराया, वो आपसे बोल रहा है कि अच्छा सिलेबस स्लो चल रहा है, सिलेबस फास्ट चल रहा है, तो उसकी आप टेंशन मत लो। अभी पीछे कुछ दिनों से फैमिली में भी कुछ प्रॉब्लम चल रही थी जिस वजह से थोड़ा सिलेबस स्लो हो गया है, मैं जानता हूँ ये, लेकिन मैं कवर कर लूंगा, ये मुझे पता है ना। तो आप उसकी टेंशन मत लो, जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ वो आप पढ़ते जाओ, ठीक, नोट करो इसे। चलो बच्चों तो आगे बढ़ते हैं और अब समझते हैं हम titration. देखो titration मेन चीज अब यहां से शुरू होती है। अभी तो हमने बेसिक चीजें समझी थी, नॉर्मेलिटी, ग्राम इक्विवेलेंट वगैरह। अब titration एक्चुअल में क्या होता है, टाइट्रेट क्या होता है, टाइट्रेंट क्या होता है, ये सारी चीजें हम समझेंगे। थोड़ा थ्योरेटिकल पोर्शन था इसलिए मैंने पहले से लिख दिया है, मैं आपको समझा देता हूं क्या क्या चीजें। देखो titration होता क्या है, titration की बेसिक डेफिनेशन ही पढ़ो क्या लिखी है, ध्यान से पढ़ते जाना जरा। It is the procedure of determining the concentration of solution. किसी एक पर्टिकुलर सॉल्यूशन की हम कॉन्सेंट्रेशन निकालेंगे by allowing a carefully measured volume, मतलब कुछ ना कुछ आपको वॉल्यूम उसका पता होगा, to react with a standard solution of another substance जिसकी हमें कॉन्सेंट्रेशन पता होगी, ठीक। अब ये जो लिखा है ना, इसको अंडरलाइन करो, क्या लिखा है ये, standard solution of another substance. अब ये जो अनदर सब्सटेंस है ये होता है टाइट्रेंट। क्या होता है? टाइट्रेंट। तो जैसे ये मेरे पास अरेंजमेंट है, एक बीकर है, बीकर में होता है टाइट्रेट, बीकर में क्या होता है? टाइट्रेट। तो इसमें है मेरे पास क्या? टाइट्रेट, है ना। और यहां पर ये ब्यूरेट जो है, इधर एक नॉब होती है, ठीक है, इस नॉब को हम ऐसे ओपन करते हैं, ऐसे घुमाते हैं, तो यहाँ से टाइट्रेंट जो है नीचे टाइट्रेट में गिरता है। बहुत ध्यान समझना, इसके अंदर क्या भरा हुआ है? टाइट्रेट। और टाइट्रेट यहाँ पर डेफिनेशन में क्या है? It is the procedure determining the concentration of solution. ये तो जिसकी आपको कॉन्सेंट्रेशन निकालनी है, इसका आपको वॉल्यूम पता होगा, किसका? इसका। तो इसकी कॉन्सेंट्रेशन निकालनी है, वॉल्यूम पता होगा, ठीक है। इसका कुछ ना कुछ यहाँ भरा होगा, इधर मैं भर देता हूँ, ये होता है आपका टाइट्रेंट। क्या होता है बेटा? टाइट्रेंट। ध्यान से समझते जाना आप, ये क्या है इसमें? टाइट्रेंट। तो टाइट्रेंट किसमें होता है? आपने लैब अगर कभी गए हो तो लैब में ऐसा होता है कि एक बीकर है और ये अपने पास ब्यूरेट है, बीकर में कुछ अपन एक सॉल्यूशन भरते हैं और टाइट्रेंट यहां पर कुछ सॉल्यूशन भरते हैं। जो बीकर में मौजूद होता है वो होता है टाइट्रेट। टाइट्रेट के बारे में आपको क्या पता है? डिटरमाइनिंग द कॉन्सेंट्रेशन, मतलब आपको इसकी कॉन्सेंट्रेशन निकालनी होती है क्या? तो अगर मैं इसको कॉन्सेंट्रेशन को नॉर्मेलिटी से डिफाइन करूं तो नॉर्मेलिटी निकालनी है और वॉल्यूम we क्या है आपको गिवन है, सही बात है। और टाइट्रेंट की आपको नॉर्मेलिटी पता है, नॉर्मेलिटी क्या है? गिवन है। और जितना वॉल्यूम आप ऊपर से नीचे मिलाओगे, भाई आपने नॉब खोली, कुछ ना कुछ वॉल्यूम मिलाया, जितना वॉल्यूम आपने मिलाया तो वो आपको वॉल्यूम भी पता है। तो इधर नॉर्मेलिटी वॉल्यूम पता है, इधर नॉर्मेलिटी निकालनी है, वॉल्यूम दिया है, ठीक है। तो ये चलो अपन केमिस्ट्री की बातें बाद में करेंगे, किस तरीके से न्यूमेरिकल करना है, बस बेसिक चीज मैंने आपको बता दी। वापस यहां आते हैं, तो डेफिनेशन फिर से एक बार पढ़ेंगे, क्या कह रहे हैं? It is the procedure of determining the concentration of solution titrate by allowing a careful measured volume, मतलब इसका वॉल्यूम पता है, to react with standard solution of another substance titrant. Another substance क्या है? टाइट्रेंट, जिसकी कॉन्सेंट्रेशन आपको पता है। तो titration की बेसिक डेफिनेशन क्लियर हुई। क्या करते हैं हम? एक सॉल्यूशन की कॉन्सेंट्रेशन, नॉर्मेलिटी, मोलैरिटी वगैरह डिफाइन, डिटरमाइन करते हैं with the help of another solution. जिसकी हेल्प से करते हैं वो स्टैंडर्ड सॉल्यूशन होता है। अब ये स्टैंडर्ड सॉल्यूशन का मतलब क्या है, ये टाइट्रेंट का मतलब क्या है, वो समझते हैं। अगली चीज पढ़ो टाइट्रेंट के बारे में। दो टाइप के होते हैं, एक प्राइमरी एक सेकेंडरी। प्राइमरी टाइट्रेंट या स्टैंडर्ड क्या होता है? Reagents which can be accurately weighed and their solution are not be standardized before use. मतलब इनको आप डायरेक्ट यूज करो, यहां पे इनको आप डायरेक्ट यूज करो। अब ऐसा क्यों? प्राइमरी स्टैंडर्ड या प्राइमरी टाइट्रेंट क्या होते हैं? पहली बात, पहला पॉइंट, ये एक्सट्रीमली प्योर होते हैं। एक्सट्रीमली प्योर होते हैं मतलब प्योरिटी बहुत ही कम होती है, आप बोल सकते हो 99.99% तक ये प्योर होते हैं, पहली बात। दूसरी बात, ये स्टेबल होते हैं, मतलब एटमॉस्फेयर में एक्सपोजर करने पर ऐसा नहीं है कि ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कर लें, ठीक है, या मॉइस्चर अब्जॉर्ब कर लें। मतलब हम ये मॉइस्चर अब्जॉर्ब को क्या बोलते हैं? हाइग्रोस्कोपिक। ध्यान से सुनना, अगर मैं आपसे बोलूं प्राइमरी स्टैंडर्ड या प्राइमरी टाइट्रेंट जो होते हैं वो हाइग्रोस्कोपिक नहीं होते हैं या वेरी लेस हाइग्रोस्कोपिक होते हैं। हाइग्रोस्कोपिक का मतलब क्या है? ये जो वर्ड मैं बोल रहा हूं इसको आप लिखो, डेफिनेशन में बोल देता हूं। हाइग्रोस्कोपिक, हाइग्रोस्कोपिक, इसकी डेफिनेशन लिखो, टेंडेंसी लिख लो, जो मैं बोल रहा हूं, मेरी शक्ल मत देखो, लिखो the tendency to absorb moisture from air, the tendency to absorb moisture from air. तो एयर से मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर ले वो क्या होते हैं, हाइग्रोस्कोपिक सब्सटेंस होते हैं। तो ये जो प्राइमरी स्टैंडर्ड होते हैं ये नॉन हाइग्रोस्कोपिक या very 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 less hygroscopic होते हैं। तो क्या क्या बात बोली मैंने, एक्सट्रीमली प्योर होते हैं, हाइग्रोस्कोपिक होते हैं, और ये जो प्राइमरी स्टैंडर्ड है ये कॉस्टली भी होते हैं। भाई ये क्या है, कॉस्टली भी होते हैं। क्यों? क्योंकि आपको प्राइमरी स्टैंडर्ड, नाम से क्लियर है ना, प्राइमरी मतलब सबसे पहले ये यूज किया जाता है। तो प्राइमरी स्टैंडर्ड बनाने के लिए आपको लैब के अच्छे अच्छे इक्विपमेंट्स भी लगते हैं, और भाई मैन पावर भी लगती है, जो लोग बना रहे हैं उसकी सैलरी भी होती है। तो होता क्या है, ये जो प्राइमरी स्टैंडर्ड है ये बहुत महंगे होते हैं। कुछ प्राइमरी स्टैंडर्ड तो इंडिया में अवेलेबल भी नहीं होते, बाहर से आउटसोर्स करते हैं, मतलब बाहर से बुलाते हैं, मंगवाते हैं। तो क्या होता है, ये महंगे होते हैं। तो प्राइमरी स्टैंडर्ड क्या है, महंगे हैं और इजिली अवेलेबल भी नहीं होते, ठीक, और हाइग्रोस्कोपिक नहीं, मतलब अच्छी चीज है। प्राइमरी स्टैंडर्ड मतलब अच्छे होते हैं इसलिए महंगे हैं। प्राइमरी स्टैंडर्ड क्या है, अच्छे हैं इसलिए क्या होते हैं, महंगे हैं। क्यों? क्योंकि इनको आपको स्टैंडर्डाइज करने की जरूरत नहीं। स्टैंडर्डाइज का मतलब क्या है, जो यहां पर टाइट्रेंट आप यूज करते हो ये स्टैंडर्डाइज titration होता है, टाइट्रेंट होता है। स्टैंडर्डाइज का मतलब क्या होता है, प्राइमरी को तो आप सीधे यूज कर लो, लेकिन ये महंगे हैं, अफोर्ड नहीं कर पा रहे। क्यों? क्योंकि इनको बनाने के लिए बहुत सारी चीजें लग रही हैं, लैब लग रही है, मैन पावर लग रही है, ठीक। तो इससे हम एक दूसरी जगह कूदते हैं, सेकेंडरी टाइट्रेंट या स्टैंडर्ड में। अब सुनना ध्यान से, सेकेंडरी टाइट्रेंट कैसे बनाए जाते हैं, with the help of primary titrant. भाई ये महंगे हैं तो हम इसको ज्यादा अमाउंट में नहीं बना रहे, मंगा रहे, बाहर से हम मंगा रहे तो ज्यादा अमाउंट में नहीं ले रहे हैं। मान लो हमने दो चार ग्राम या पांच दस ग्राम खरीद लिया, सस्ता पड़ा, पांच दस ग्राम तो ले ही सकते हैं, अफोर्ड कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि दो चार किलो खरीद लिया। तो हम क्या करते हैं, इसका पांच दस ग्राम ले लेते हैं, और सेकेंडरी टाइट्रेंट, ये जो सेकेंडरी टाइट्रेंट है इसको इसकी हेल्प से हम बना लेते हैं। सुनना ध्यान से, सेकेंडरी टाइट्रेंट को प्राइमरी टाइट्रेंट की हेल्प से बना लेते हैं। इसका हमने दस बीस ग्राम लिया और इसके हमने दो चार किलो बना लिया, लेकिन ये एक्सट्रीमली प्योर है, ये एक्सट्रीमली प्योर नहीं होगा, इसकी इंप्योरिटी कुछ ना कुछ इसमें होगी। जैसे लेट्स से 99.9% अगर प्राइमरी स्टैंडर्ड था, मतलब उसकी प्योरिटी इतनी थी, तो सेकंड स्टैंडर्ड आपने बना तो लिया लेकिन 95% ही बना, मतलब 95% प्योर ही बना, ठीक है। मतलब आपने, आपको तो यूज करना था भाई, ठीक है, थोड़ी बहुत प्योरिटी एडजस्टमेंट चलेगा भाई। 99.99% वाला मान लो 10 ग्राम खरीदा, 2 लाख रुपए का आया है ना, और ये आपने 5-10 किलो बना लिया 20-30 हजार रुपए में।
समझ रहे हो बात को? मतलब ये थोड़ा सस्ता भी हो गया और थोड़ी प्योरिटी एडजस्टमेंट हो जाती है, मतलब चलता है इतना, थोड़ी बहुत प्योरिटी चलती है, मतलब थोड़ा इंप्योर भी होगा तो भी कोई दिक्कत नहीं है जिंदगी में। तो ये जो होते हैं ना NaOH, KOH, HCl, KMnO4, I2, इस टाइप के जो सेकेंडरी टाइट्रेंट होते हैं वो इनकी हेल्प से बनाए जाते हैं और इनको यहां यूज करते हैं। कहां पे? titration में। अब समझना जरा, डेफिनेशन पढ़ रहा हूं। These titrants can not be accurately weighed, मतलब कुछ ना कुछ इंप्योरिटी होती है। And solution are used to be standardize, लेकिन ये वाले नॉट टू बी स्टैंडर्डाइज, मतलब ये डायरेक्ट यूज कर सकते हो लेकिन ये महंगे हैं, ये सस्ते हैं, और ये हाइग्रोस्कोपिक नेचर के नहीं हैं, ये हाइग्रोस्कोपिक नेचर के होते हैं, इसलिए इसमें इंप्योरिटी भी होती है, है ना। लेस स्टेबल होते हैं, ये मोर स्टेबल होते हैं, ठीक है। ये हायर मॉलिक्यूलर मास वाले होते हैं, वो लोअर मॉलिक्यूलर मास वाले होते हैं, ऐसी चीजें होती हैं। मतलब ओवरऑल बेसिक चीज ये है कि प्राइमरी स्टैंडर्ड को अफोर्ड नहीं कर पा रहे थे, इसलिए हमने सेकेंडरी स्टैंडर्ड बनाए, और सेकेंडरी स्टैंडर्ड को हम प्राइमरी स्टैंडर्ड की हेल्प से बनाते हैं। इसकी प्योरिटी 99.99% होती है, इसकी 95% तक ही होती है सपोज, मतलब कुछ ना कुछ इंप्योरिटी रहेगी लेकिन उतना चलेगा। अब ये स्टैंडर्डाइज कर लिया आपने, स्टैंडर्डाइज करने का मतलब जो आपने सेकेंडरी टाइट्रेंट बनाया with the help of primary, जिसको आप यहां यूज कर रहे हो उसको स्टैंडर्डाइज सॉल्यूशन बोलते हैं या स्टैंडर्ड सॉल्यूशन बोलते हैं, है ना। तो ये वाली बात हो गई सेकेंडरी स्टैंडर्ड की। अब टाइट्रेट क्या होता है? जो आपने यहां पर सब्सटेंस लिया, देखो, देखो जरा डेफिनेशन में, solution consisting of substance to be estimated, मतलब जिसकी आपको नॉर्मेलिटी निकालनी है या कॉन्सेंट्रेशन मोलैरिटी वगैरह निकालनी है, तो उसको हम टाइट्रेट बोलते हैं। क्लियर? तो ये डेफिनेशन क्लियर हो गई, ये डेफिनेशन क्लियर हो गई, ये डेफिनेशन क्लियर हो गई, ये क्लियर हो गई। लास्ट डेफिनेशन पे चलते हैं, इंडिकेटर्स। इंडिकेटर्स क्या होते हैं? An auxiliary substance added for physical detection, मतलब अलग से हम क्या करते हैं, इसमें इंडिकेटर मिलाते हैं। जैसे आपने नॉब खोली, टाइट्रेट ने बढ़िया झमाझम रिएक्शन करी टाइट्रेंट के साथ, टाइट्रेट और टाइट्रेंट की रिएक्शन चल रही है। अब आपको कब रोकना है ये भी तो पता होना चाहिए ना भाई। आपके पास क्या टाइट्रेट है, आपके पास टाइट्रेंट है, कब रोकना है आपको? ये तब रोकना है जब यहां इंडिकेटर जो आपने डाला, यहां क्या डाला, इंडिकेटर, तो इंडिकेटर अपना कलर चेंज कर ले। इंडिकेटर मान लो आपने दो तीन ड्रॉप डाली, दो से तीन ड्रॉप आपने क्या करा, इंडिकेटर डाला और उसने कलर चेंज कर लिया। मतलब जैसे ही कलर चेंज हो गया तो आप समझ जाना कि हाँ titration हो चुका है। इंडिकेटर्स क्या होते हैं, जैसे फिनोफ्थलीन, एचपीएच का मतलब क्या होता है, फिनोफ्थलीन, इसको बोलते हैं क्या, फिनोफ्थलीन। और MEOH, ये तो एचपीएच का नाम हो गया, MEOH का नाम है मेथिल ऑरेंज, मिथाइल ऑरेंज। इंडिकेटर की हम डिटेल में थ्योरी आयनिक इक्विलिब्रियम में पढ़ेंगे, अभी बेसिक चीज पता होनी चाहिए इंडिकेटर क्या होते हैं, जो कलर चेंज कर दे और आपको बता दे कि हाँ titration हो चुका है। मतलब जब कलर चेंज हो जाए वहां हम रोक देते हैं कि titration हो गया, और उसी पॉइंट को हम क्या बोलते हैं, इक्विवेलेंस पॉइंट। क्या बोलते हैं, इक्विवेलेंस पॉइंट। ठीक है, तो ये कहानी है। अब मैं आपको थोड़ा एक्सपेरिमेंट करके दिखा देता हूं तो थोड़ा बहुत और समझ में आएगा, और फिर से एक बार और हम इस चीज को समझेंगे। ध्यान से देखना जरा। मेरे पास दो चीजें हैं, दो ग्लास हैं, दिख रहे हैं आपको, दिख रहे हैं ना? हाँ देखो, मेरे पास ये है टाइट्रेट, ये क्या है, टाइट्रेट, ये बीकर है, ठीक है, और ये ब्यूरेट है। आप ये सपोज करो ये ब्यूरेट है, ठीक है, ऊपर से आ रहा है पानी, मतलब सॉरी टाइट्रेंट, पानी नहीं, पानी तो मैंने भरा है। ये टाइट्रेट है, ये टाइट्रेंट है। टाइट्रेंट क्या क्या हो सकता है, प्राइमरी और सेकेंडरी दोनों हो सकता है। टाइट्रेट ये रहा, आपको टाइट्रेट की कॉन्सेंट्रेशन निकालनी है, इसका वॉल्यूम आपको पता है, भाई ये फिक्स है इतना वॉल्यूम इसका, भाई इसको चेंज नहीं करूंगा, इतना ही है, और इसकी कॉन्सेंट्रेशन निकालनी है। अब ऊपर से मैं इसका कुछ वॉल्यूम मिलाऊंगा, इसकी मुझे कॉन्सेंट्रेशन पहले से पता है, किसकी, टाइट्रेंट की मुझे कॉन्सेंट्रेशन पहले से पता है, मैं ऊपर से कुछ वॉल्यूम मिलाऊंगा और इंडिकेटर डालूंगा। जैसे इंडिकेटर ने कलर चेंज कर लिया तो समझ जाना क्या हुआ, titration हो गया, मतलब इक्विवेलेंस पॉइंट आ गया। समझ गए बात को? ऐसा करने वाले हैं, तो ध्यान से देखना जरा। ये क्या है, टाइट्रेट, ये क्या है, टाइट्रेंट। तो मैं इसमें से टाइट्रेंट मिला रहा हूं, ध्यान से देखते जाना। ये गिर रहा है, ये मैंने मिलाया। अब कब रोकना है, जब कलर चेंज होगा, तो पहले कुछ इंडिकेटर मिलाया होगा। तो सपोज मान लो मैंने, ध्यान से देखना, ये इंडिकेटर ले लिया, ठीक, तो ये इंडिकेटर मैंने इसमें मिला दिया, एक बूंद, दो ड्रॉप, तीन चार ड्रॉप डाल देते हैं, ठीक है, ये, ठीक है, ये इंडिकेटर मैंने इसमें मिला दिया। अब जो सॉल्यूशन का कलर है वो क्या है, ब्लू। इसका कलर क्या है, ब्लू कलर है। इंडिकेटर मैंने मिला दिया, पूरा घुला नहीं वो, क्योंकि इंक लोकल क्वालिटी की होगी मुझे लग रहा है, कैमलिन की नहीं है क्या, सस्ती वाली है ये, ठीक है। मतलब जो इंडिकेटर होता है वो इसमें घुल जाता है, ठीक है, घुल गया। अब उसने क्या करा, ये मान लो ब्लू कलर है आपका, ठीक है, थोड़ा सा दिखाने की कोशिश कर रहा हूं, ये ब्लू कलर आ रहा है, तो ये क्या है, ब्लू कलर है, ठीक है, ब्लू कलर है। अब आपने क्या करा, टाइट्रेंट को मिलाया, टाइट्रेंट को मिलाया तो इसने क्या है, कलर चेंज किया, ब्लू कलर से कुछ और कलर हो जाए, मैं तो ऐसी सपोज मैंने मान लिया कि ब्लू कलर है, एक कलर से कोई दूसरा कलर आ जाए, एक कलर से कोई दूसरा कलर आ जाए, इसका मतलब आपको वहाँ titration को रोकना है और आपको एनालिसिस करना है, मतलब नॉर्मेलिटी वगैरह निकालनी है। बताऊँगा कैसे निकालनी है, समझ गए बात को? पानी पी लूँ, समझ गया कि नहीं? ठीक है, ये लैब में मत पी लेना, ये पानी था इसलिए पी लिया मैंने। लैब में बड़ी दिक्कत होती है भाई, मान लो एच सी एल है, आपको एच सी एल पी जाओगे क्या, पागल हो गए हो? तो मेन कहानी क्या है, एक बार फिर से शुरू करेंगे, समझ में आना चाहिए क्योंकि titration का बेसिक है, ये समझ में आ गया तो आगे की कहानी पूरी क्लियर हो जाएगी। titration क्या प्रोसेस है? titration प्रोसेस है टाइट्रेट की कॉन्सेंट्रेशन निकालने के लिए, नॉर्मेलिटी मोलैरिटी, इसका वॉल्यूम पता है with the help of titrant, जिसका आपको नॉर्मेलिटी वॉल्यूम पता है, ठीक। इंडिकेटर हमने डाल दिया दो चार ड्रॉप, ताकि कलर चेंज से आपको समझ में आ जाए कि titration रोकना है। अब मेन कहानी इन टाइट्रेंट की है जो आप यूज कर रहे हो। तो टाइट्रेंट हमारे पास दो टाइप के होते हैं, एक प्राइमरी और एक सेकेंडरी। प्राइमरी कौन से होते हैं? जो हाईली प्योर होते हैं, स्टेबल टू एयर होते हैं, मतलब एयर से रिएक्ट नहीं करते, एयर में एक्सपोजर करने पर स्टेबल होते हैं, ठीक है, हाइग्रोस्कोपिक नहीं होते, ठीक। तो इस टाइप के जो होते हैं ना, ये ये वाले क्या हैं, ये प्राइमरी है। ये डायरेक्ट ध्यान रखना आपको, एग्जांपल लिख दिया, oxalic acid, K two C R two seven, A G N O three, copper sulphate, N A two C O three हो गया, ठीक, N A two S two O three dot five S two. अच्छा आप बोले सर ये मॉइस्चर एब्जॉर्ब नहीं कर रहे, किससे? एयर से, तो सही बात है, नहीं कर रहे, तो यहाँ फिर पाँच वाटर कैसे आ गए भाई? ये तो कंपाउंड का फॉर्मूला ही है पहले से, इसने ये एयर से मॉइस्चर एब्जॉर्ब नहीं किया, ये इसका फॉर्मूला ही है। ये मत बोलना कि सर एयर से एब्जॉर्ब कर लिया इसने, इसका फॉर्मूला ही ऐसे ही एग्जिस्ट करता है हाइपो का। और इसका मोहर सॉल्ट बोलते हैं इसको, मोहर सॉल्ट लिख देता हूँ, मोहर सॉल्ट। तो ये जो मोहर सॉल्ट होता है ना, इसका फॉर्मूला ही यही होता है, तो ऐसा नहीं कि इसने एयर से एब्जॉर्ब करा मॉइस्चर, ठीक है। तो ये हो गए प्राइमरी वाले। सेकेंडरी क्या हो गए? सेकेंडरी सस्ते होते हैं क्योंकि हम इन्हें खुद बनाते हैं, प्राइमरी हमें इजीली अवेलेबल नहीं होते, महँगे मिलते हैं, तो इसकी थोड़ी सी क्वांटिटी से हम इसकी बहुत ज्यादा क्वांटिटी बना लेते हैं। और इसका जो हम स्टैंडर्डाइजेशन करते हैं, मतलब जो यहाँ यूज करना है, जो ये बनाते हैं, ये कंपाउंड्स का स्टैंडर्डाइजेशन जो करते हैं, वो with the help of primary करते हैं। थोड़ी सी क्वांटिटी में इसका यूज कर लेते हैं, मतलब इसका 10 ग्राम से इसका 2-4 किलो बना लो, ऐसा। जैसे मैं आपको एग्जांपल के तौर पे बताऊँ, HCl का स्टैंडर्डाइजेशन किया जाता है Na2CO3 की हेल्प से, मतलब इन दोनों की आपस में रिएक्शन करा के फिर हम इसका वेट मेजर कर लेते हैं और उसको फिर यहाँ यूज करते हैं, ऐसा होता है, है ना।
आगे चलते हैं टाइट्रेट। टाइट्रेट क्या होता है, यही कहानी जिसका आपको नॉर्मेलिटी निकालनी है, वॉल्यूम गिवन है। इंडिकेटर्स क्या होते हैं, जो कलर चेंज करें, titration के दौरान कलर चेंज करें, उससे क्या पता चलता है, उससे ये पता चलता है कि इक्विवेलेंस पॉइंट आ गया। इक्विवेलेंस पॉइंट आने का मतलब यह है कि titration यहीं रोक दो और आगे की कैलकुलेशन कर लो। समझ गए बात को? बहुत क्लियर, बहुत आराम से। अगर आपको नहीं क्लियर है तो आप दोबारा से देखो इसको, तीन बार देखो, चार बार देखो, बार बार वीडियो देखो, जितनी सारी इंपॉर्टेंट बातें थी वो मैंने आपको बोल दी हैं, ठीक है, और समझा भी दिया है क्लियर क्लियर, एक एक लाइन बाय लाइन। अब मैं आपको इसकी कैलकुलेशंस बताता हूं कि हमें केमिस्ट्री में क्या करना है। ये तो बहुत बेसिक सी चीज हो गई कि titration होता क्या है। titration का यूज वैसे केमिस्ट्री में तो होता ही है, साथ ही साथ फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में भी बहुत होता है। जैसे कोई दवाई है, सपोज मान लो आपके पास एस्पिरिन है, तो एस्पिरिन का आपको क्या कुछ टेस्ट वगैरह करना है तो कुछ ना कुछ सॉल्यूशन यूज करोगे, तो वो जो सॉल्यूशन यूज करोगे वो हाईली प्योर होना चाहिए, या प्योर नहीं है तो सेकेंडरी स्टैंडर्ड वाला यूज कर लो, प्राइमरी नहीं कर पा रहे हो तो सेकेंडरी कर लो, मान लो ये अवेलेबल नहीं है आपके पास, ये अवेलेबल है तो ये यूज कर लो, ठीक है। तो बहुत ज्यादा यूज होता है, फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में भी होता है, मेडिसिन वगैरह में भी, और केमिस्ट्री में तो होता ही है, acid base titration, redox titration, ये सारी चीजें, है ना। तो चलो इसको नोट करो, फिर मैं आपको इसकी कैलकुलेशंस बताता हूं। चलो तो अब हम आगे बढ़ते हैं और अब न्यूमेरिकल एस्पेक्ट पे चलते हैं। न्यूमेरिकल सॉल्विंग टेक्निक बताऊंगा मैं आपको। क्या हो रहा था जब टाइट्रेट ने टाइट्रेंट के साथ रिएक्शन करी तो क्या हुआ, इक्विवेलेंस पॉइंट अचीव किया इंडिकेटर कलर चेंज से, आपको समझ में आ गया था। तो अब इक्विवेलेंस पॉइंट पे क्या करना है आपको, gram equivalents, gram equivalents of titrate, titrate is equal to होता है ग्राम इक्विवेलेंस ऑफ टाइट्रेंट। इसको बोलते हैं अपन लॉ ऑफ ग्राम इक्विवेलेंस। ध्यान से लिखना जरा, क्या बोलते हैं इसको, law of, law of gram equivalence. Law of gram equivalence क्या कहता है, लॉ ऑफ ग्राम इक्विवेलेंस कहता है कि नंबर ऑफ, क्या कहता है, number of gram equivalents of all the species, reactant हो प्रोडक्ट हो, है ना, all the species in a chemical reaction, in a chemical reaction are same. ये ध्यान रखना आप, number of gram equivalent same होते हैं, लॉ ऑफ इक्विवेलेंस होता है ये। क्या, जैसे मान लो मेरे पास रिएक्शन दी है ए प्लस बी और इससे बन रहा है क्या सी प्लस डी, कुछ कॉफिशिएंट ले लेते हैं, मान लो यहां दो ले लिए, यहां चार ले लिए, यहां तीन ले लिए, यहां पांच ले लिए, ठीक है। पहली बात तो ये कि रिएक्शन में कॉफिशिएंट कुछ भी हो उससे आपको मतलब नहीं है, ठीक है। तो आपको यूजुअली अनबैलेंस रिएक्शन लेके करोगे तो ज्यादा बेटर है। बस आपको क्या ध्यान रखना है, क्या gram equivalent of A is equal to gram equivalent of B is equal to gram equivalent of C is equal to gram equivalent of D. मतलब सभी के ग्राम इक्विवेलेंट क्या होते हैं, किसी केमिकल रिएक्शन में सेम रहते हैं। तो बहुत आसान चीज है, कभी भी दो चीजें रिएक्शन कर रही हो तो उनके ग्राम इक्विवेलेंट को क्या कर देना, आप बराबर कर देना। जैसे सपोज एग्जांपल के तौर पे मैंने लिखा Na2CO3 की रिएक्शन हो रही है HCl के साथ, तो बन रहा है NaCl plus CO2 plus water, ठीक है, ये ये बन रहा है। तो मैं अगर ग्राम इक्विवेलेंट के फॉर्म में पढ़ूं, मैंने बैलेंस नहीं करी, रिएक्शन बैलेंस करने की जरूरत नहीं है, भले ही कोएफिशिएंट हो या ना हो, ठीक है। आप तो बिना बैलेंस करके रिएक्शन लिखो, सिर्फ स्पीसी स्पीसी लिख लो जो बन रही हैं और जो रिएक्ट कर रही हैं, ठीक है। जैसे ये है, मैंने यहां पर आपको टू एच सी एल नहीं दिया है ना, मैंने यहां पे टू एन ए सी एल नहीं लिखा, जरूरत ही नहीं है। आप क्या बोलो सीधे सीधे, gram equivalent of N A two C O three is equal to gram equivalent of H C L is equal to gram equivalent of NaCl is equal to gram equivalent of CO2 is equal to gram equivalent of H2O। इस तरीके से होता है। तो मैं रिएक्टेंट के लिए लिख देता हूं क्योंकि यूजुअली इनके लिए ही हम यूज करते हैं ना। तो gram equivalent of, gram equivalent of Na2CO3 is equal to क्या लिखूंगा, gram equivalent of HCl। Reaction unbalance होना चाहिए, ठीक है, ये ध्यान रखना, रिएक्शन बैलेंस नहीं चाहिए आपको, ठीक है, उसका कोई मतलब भी नहीं है। तो अनबैलेंस रिएक्शन, इसलिए तो हम इक्विवेलेंट का कॉन्सेप्ट यूज करते हैं, बैलेंस है तो mole Concept नहीं करेंगे। तो mole Concept से बचने के लिए कि रिएक्शन बैलेंसिंग आपसे नहीं हो रही है या आपको क्वेश्चन में ही नहीं दी है, तो उससे बचने के लिए ग्राम इक्विवेलेंट का कॉन्सेप्ट लगाओ। अब बात ध्यान से सुनना, ग्राम इक्विवेलेंट इसके और इसके बराबर हैं, तो ग्राम इक्विवेलेंट को आपको क्वेश्चन में कैसे अप्लाई करना है वो मेन चीज है, इसलिए बता रहा हूं न्यूमेरिकल सॉल्विंग टेक्निक कैसे सॉल्व करोगे आप, तो उसके लिए ध्यान से सुनना। मेरे पास titration हो रहा है, टाइट्रेट है और टाइट्रेंट है, तो अब कुछ ना कुछ तो titration का टाइप होगा ना। तो हमारे सिलेबस में बेसिकली दो टाइप के titration बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मैं लिख रहा हूं टाइप्स ऑफ titration और मैं न्यूमेरिकल सॉल्विंग टेक्निक बता रहा हूं कैसे करना है, ध्यान से देखते जाना। Types of, types of titration, types of titration, ध्यान से देखना। Titration के टाइप में number one is acid base titration, acid base titration, simple acid base titration, ठीक है। Acid base titration क्या हो रहा है, एसिड की रिएक्शन बेस से हो रही है, सीधी सी बात है, तो रिएक्शन लिखने की भी जरूरत नहीं है आपको। क्यों लिखोगे, आपको ये पता है एसिड बेस से रिएक्ट कर रहा है, जैसे ये इससे रिएक्ट कर रहा है तो दोनों के ग्राम इक्विवेलेंट बराबर हो गए, वैसे ही एसिड बेस से रिएक्ट कर रहा है तो सीधा लिखो ना क्या, gram equivalent of acid is equal to gram equivalent of base. सीधी सी कहानी खत्म। अब कभी-कभी आपको ग्राम इक्विवेलेंट की जगह मिली इक्विवेलेंट भी दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, दोनों जगह मिली मिली कर लो। भाई अगर मैं यहाँ टेन की पावर माइनस थ्री या टेन की पावर माइनस थ्री दोनों तरफ लिखूं तब तो बात बराबर ही है ना। तो आप मिली मिली में भी लिख सकते हो, ग्राम ग्राम में भी लिख सकते हो। ध्यान से देखना जरा, यूजुअली आपको वॉल्यूम एमएल में दिया जाता है, इसलिए मैं मिली इक्विवेलेंट के फॉर्म में लिख रहा हूं। क्या आप ग्राम इक्विवेलेंट लिखो या मिली इक्विवेलेंट लिखो, ठीक है। तो मैं इसको कन्वर्ट करके क्या लिख रहा हूं, मिली इक्विवेलेंट ऑफ एसिड, क्योंकि आपको मैक्सिमम केसेस में वॉल्यूम एमएल में दिया जाएगा। Milli equivalent of acid is equal to क्या लिखूंगा, मिली इक्विवेलेंट ऑफ बेस। अब आपको क्वेश्चन में कैसे अप्लाई करना है, क्वेश्चन में आपको कैसे अप्लाई करना, ध्यान से देखना। इक्विवेलेंट को कैसे निकालते थे, ग्राम इक्विवेलेंट को मैंने बताया था एम आई स्टार करके फॉर्मूला। इक्विवेलेंट कैसे निकलता है, मोल इंटू एन फैक्टर से, पीछे आप देख सकते हो अभी आपने नोट्स में लिखा है। तो दोनों के मोल इंटू एन फैक्टर बराबर कर दो। अब यहां मिली इक्विवेलेंट है तो मोल की जगह क्या लिख दो, मिली मोल। मिली एन का मतलब मिली मोल, ठीक है। यहां भी लिख दूं मैं क्या, मिली मोल, समझना बात को, दोनों जगह मिली मिली कर दिया मैंने, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। एक आप इस तरीके से लगा सकते हो फॉर्मूला, किसका, ग्राम इक्विवेलेंट का। दूसरा कैसे लगा सकते हो, second, molarity into volume in ML, क्योंकि मैं यहां मिली इक्विवेलेंट लिख रहा हूं, इंटू एन फैक्टर, ये भी बराबर कर सकते हो क्योंकि ये भी तो ग्राम इक्विवेलेंट होते हैं। भाई बहुत ध्यान से, आप चीजें स्किप मत करना। मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था, क्या बताया था कि ग्राम इक्विवेलेंट कैसे कैसे निकलते हैं, मोल इंटू एन फैक्टर से भी निकलते हैं और मोलैरिटी वॉल्यूम एन फैक्टर से भी निकलते हैं, ठीक है। ध्यान से देखते जाओ lecture. M one V one N factor one, M two V two N factor two. One मान लो एसिड के लिए, टू मान लो बेस के लिए। उसी तरीके से यहां वन वन और यहां टू टू, ऐसे। अब मैं इन दोनों को मिक्स करके भी लिख सकता हूं, कैसे, ध्यान से देखना जरा। क्या, milli moles into N factor is equal to molarity volume N factor, और यहां तुमने मिली लिया है तो यहां वॉल्यूम भी किसमें लोगे आप, एमएल में लोगे। तो समझ गए बात को कैसे लगाना है। जब कभी भी न्यूमेरिकल, अभी मैं न्यूमेरिकल भी सॉल्व करके बताऊंगा। Milli mole into N factor, milli mole into N factor, gram equivalent निकालने का पहला तरीका या मिली इक्विवेलेंट निकालने का पहला तरीका, मोलैरिटी वॉल्यूम वाला दूसरा तरीका। और अगर मैं इन दोनों को मर्ज करूं, मतलब इधर मोल लिखा उधर वॉल्यूम वाला टर्म लिखा, तो मैं इसको दोनों को मर्ज करके भी लिख सकता हूं। ये क्या लिखा मैंने, acid base titration के लिए लिखा। अब इसी तरीके से पॉइंट नंबर टू क्या होता है, एक तो acid base titration होता है और एक होता है Redox Titration. ये दो titration अपने सिलेबस में बहुत इंपॉर्टेंट है, तो बेटा इसको बहुत अच्छे से आपको करके जाना है, एग्जाम में क्वेश्चन आता ही आता है इससे। Redox Titration क्या कहता है, सीधी सी बात है, रेडॉक्स रिएक्शन होती तो क्या होता है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या करता है, रिड्यूसिंग एजेंट के साथ रिएक्शन करता है। तो मैं सीधे लिखूंगा क्या, gram equivalent of, gram equivalent of क्या, oxidising agent is equal to gram equivalent of Gram equivalent of reducing agent, oxidising agent और रिड्यूसिंग एजेंट के ग्राम इक्विवेलेंट बराबर होंगे और उसको आप मिली इक्विवेलेंट में कन्वर्ट करके ये तीनों फॉर्मूले लगा सकते हो। फिर से क्या, एक बार और लिख देता हूं, रिवीजन हो जाएगा। Milli mole of oxidising agent को वन मान लिया मैंने और उसको टू मान लिया, तो milli moles into N factor two. भाई ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है और ऐसी ट्रिक ना कहीं मिलेगी नहीं आपको, ये बहुत आसान तरीके से लगाना बता रहा हूं आपको, है ना। नहीं तो लोग क्या करते हैं, नॉर्मेलिटी निकालते हैं फिर वहां फंस जाते हैं, उनसे equivalent weight नहीं निकलता। अपन तो बच रहे हैं भाई, अपन नॉर्मेलिटी से बाईपास करके निकल गए। हम कहां आ गए, मोल में और मोलैरिटी में आ गए, एन फैक्टर का इस्तेमाल करके। ये समझना बात को ध्यान से मेरी। M one into V one in M L into N factor one is equal to M two into V two in M L into N factor two. बस मेन कहानी क्या है, आप देखते जाओ यहां पे। अगर आपने लेक्चर अच्छे से देखे हैं तो भाई मैं बता रहा हूं titration में आपसे बड़ा कोई नहीं होगा फिर आपकी जिंदगी में। titration, titration में मजा आ जाएगा आपको। तो यही फॉर्मूले मैंने यहां लिख दिए। वन क्या है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, टू क्या है रिड्यूसिंग एजेंट, समझ गए। अब इनको अप्लाई कैसे करना है, एसिड बेस और Redox titration को अप्लाई कैसे करना है, तो मैं आपको इसकी अब आपको न्यूमेरिकल बता रहा हूं। तो titration के न्यूमेरिकल अब यहां से स्टार्ट हो रहा है, बहुत ध्यान से समझना, एक एक न्यूमेरिकल बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन करवा दूंगा मैं आपको जो एग्जाम में आ रखे हैं, ठीक है। नोट करो इसको, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो तो अब आगे बढ़ते हैं और कुछ न्यूमेरिकल कर लेते हैं अपन। Acid base titration के चार क्वेश्चन करेंगे और रेडॉक्स के चार कर लेंगे, तो आपको समझ में आ जाएगा पूरा titration. ध्यान से पढ़ो जरा, क्वेश्चन क्या कहना है। 50 ml of HCl solution is completely neutralized by 100 ml of 0.5 molar NaOH. Find molarity of HCl solution. तो titration में क्या करना था आपको, तीन तरीके के फॉर्मूले हैं। क्या, दोनों का मोल मोल रिलेशन, दोनों का मोलैरिटी वॉल्यूम वाला रिलेशन, और दोनों एक का मोलैरिटी वॉल्यूम वाला और एक का मोल वाला रिलेशन, ठीक है ऐसा। तो आप जरा ध्यान से देखो, आपको एसिड के वॉल्यूम दे रखा है, मतलब इसमें मोलैरिटी वॉल्यूम वाला रिलेशन लगेगा, और बेस का भी आपको वॉल्यूम दे रखा है, मतलब इसमें मोलैरिटी वाला और वॉल्यूम वाला लगेगा। मतलब मैं ऐसे लिख रहा हूं, M one V one N factor one is equal to M two V two N factor two. अब एम वन कितना है बताओ जरा, एम वन एच सी एल की मोलैरिटी निकाल ली है, वी वन कितना है वॉल्यूम फिफ्टी एम एल, एम एल में ही रखा रहने दो क्योंकि यहां भी एम एल में ही रखेंगे अपन, ठीक है। एन फैक्टर बोल दो जरा, एच सी एल का कितना वन, एम टू कितना एन ए ओ एच का पॉइंट फाइव, वॉल्यूम कितना हंड्रेड और एन फैक्टर एन ए ओ एच का वन, इस तरीके से, ठीक है। तो यहां से एम वन आप निकाल लो कितना आ रहा है, पॉइंट फाइव इंटू हंड्रेड कितना हो गया ये फिफ्टी, और यहां भी फिफ्टी था, कट जाएगा ये, तो M1 क्या आ गया 1, इसका मतलब 1 मोलर HCl solution. बहुत सिंपल है, बस आप ये देख लो आपको अप्लाई कैसे करना है, बड़ा इजी होता है titration का question. What volume of 0.1 molar BOH whole twice is required to completely neutralize is 50 ml of 0.2 molar HNO3। तो मैं इसको 1 इसको 2 मान लेता हूं, क्या लगाना है M1 V1 N factor 1। देखो क्वेश्चन पढ़ के आपको आइडिया लग जाएगा कौन सा फॉर्मूला लगना है, M2 V2 N factor 2। तो M1 कितना है पुट करो जरा 0.1, वॉल्यूम निकालना है V1, N factor BOH whole twice का कितना है, रिएक्शन वगैरह कुछ नहीं बोली तो मैक्सिमम लेके चलो, कितना एन फैक्टर 2, M2 कितना है 0.2, V2 कितना है 50 ml और एन फैक्टर HNO3 का 1। तो V1 कितना आ गया आपका 0.1 से ये 0.2 टू टाइम्स और 2 से 2 उड़ गया, V1 आ गया 50 ml। ठीक है, कैलकुलेशन तो आप ये कर ही लोगे, बहुत आसान है। मेन चीज क्या है, फॉर्मूला लगाना सीख लो अच्छे से। अगर आप फॉर्मूला लगाना सीख गए क्वेश्चन बना ले जाओगे एग्जाम में। देखो find the moles of H2SO4 solution required to neutralize 50 ml of 0.1 molar. अब देखो यहां मोलैरिटी वॉल्यूम दी है, यहां मोल दिए हैं, तो मैं इसको ऐसे लिखूंगा, कैसे, ध्यान से देखना जरा, milli milli mole into N factor, ये सेकंड वाला फॉर्मूला लगाऊंगा, क्या, molarity into volume into N factor, और यहां वॉल्यूम किसमें रख दो आप, एमएल में रख दो, क्योंकि यहां आपने मिली में लिया है। तो मिली मोल, मिली मोल, तो मिली मोल निकाल लो, बाद में मोल निकाल लेंगे, पहले मिली मोल तो निकाल लो। एन फैक्टर बताओ H2SO4 का 2, मोलैरिटी NaOH की 0.1, वॉल्यूम 50, NaOH का एन फैक्टर 1, सॉल्व कर लो इसको। 50 इंटू पॉइंट वन कितना हो गया, 50 इंटू पॉइंट वन हो गया आपका पांच बाई टू, मतलब 2.5। तो ये क्या है आपके मिली मोल आए, और मिली मोल से मोल निकालने हैं तो 25 into sorry 2.5 into 10 की पावर माइनस थ्री। भाई मिली से आपको मोल पे जाना है तो 10 की पावर माइनस थ्री से मल्टीप्लाई कर दो इसमें, ठीक है, ऐसा होता है, बहुत आसान है। अगला देखना जरा, टू एसिड, थोड़ा अच्छा क्वेश्चन ध्यान से देखना, two acids H2SO4 and H3PO4 are neutralized separately by the same amount of an alkali, alkali मतलब base, when sulfate and dihydrogen phosphate are formed. आपको रेशियो बताना दोनों का, मतलब हो क्या रहा है, H2SO4 react कर रहा है किसके साथ, NaOH के साथ, तो सल्फेट बन रहा है मतलब Na2SO4। मैं बैलेंस करके नहीं लिख रहा हूं क्योंकि बैलेंस की जरूरत नहीं पड़ती, ठीक है, प्लस वाटर बनेगा। और H3PO4 क्या हो रहा है, ये रिएक्ट कर रहा है NaOH के साथ, तो ये बना रहा है डाईहाइड्रोजन, डाईहाइड्रोजन फॉस्फेट, मतलब NaH2PO4, मतलब डाईहाइड्रोजन मींस दो H होंगे तो एक ही H रिप्लेस होगा, ठीक, प्लस वाटर बनेगा। अब मुझे एक बात बताओ, सेम अमाउंट ऑफ एल्कली के साथ अगर दोनों ही न्यूट्रलाइज हो रहे हैं तो इसके gram equivalent is equal to इसके ग्राम इक्विवेलेंट, सही बात।
और इसके ग्राम इक्विवेलेंट is equal to इसके ग्राम इक्विवेलेंट, ठीक है। मतलब NaOH के ग्राम इक्विवेलेंट कॉमन है, इसका मतलब मैं क्या लिख सकता हूं, इसके gram equivalent is equal to इसके ग्राम इक्विवेलेंट। तो दोनों एसिड के ग्राम इक्विवेलेंट बराबर कर रहे हैं। फिर सुन लो क्या बोला मैंने, अगर दोनों ही सेम अमाउंट ऑफ अल्कली से न्यूट्रलाइज हो रहे हैं तो इसके इसके सेम, इसके इसके सेम, मतलब इसके इसके सेम। भाई A is equal to B, B is equal to C, तो A is equal to C, सीधा है ना। तो मैं क्या लिख रहा हूं, किस फॉर्म में लगाना है, मोल निकाल लेना, वैसे लगा दो, millimole into N factor is equal to millimole into N factor. लेकिन यहां वन और टू दोनों ही एसिड है, ठीक। मिलीमोल मिली मिली काट दो, ठीक है, सिर्फ मोल लिख लो। क्या mole of H two S O four into N factor H two S O four का कितना है, दो। कैसे पता चला, इसके दोनों एच रिप्लेस हो गए रिएक्शन में, और वो क्वेश्चन से पढ़ के समझ में आया सल्फेट बन रहा है, ठीक है। यहां मिली काट दो तो मोल इंटू एन फैक्टर किसका, एच थ्री पी ओ फोर का। यहां क्या लिखा है, डाइहाइड्रोजन फॉस्फेट, मतलब ये बन रहा है। तो एच थ्री पी ओ फोर में से कितने एच निकले, एच थ्री पी ओ फोर से एक ही एच निकला, तभी तो दो एच बच गए उसमें। इसका मतलब क्या आएगा यहां वन, तो N one by N two is equal to one by two, ये आपका फाइनल आंसर। समझ गया कैसे लगाना है acid base titration के मेन चीज है वो तीन फॉर्मूले, mole mole relation, mole molarity वाला रिलेशन और मोलैरिटी मोलैरिटी वाला रिलेशन, ठीक है। फटाफट से इसको नोट करो, फिर मैं आपको Redox Titration के भी चार क्वेश्चन करवा देता हूं, तो आपको titration वाला पार्ट समझ में आ जाएगा, ठीक है, नोट कर लो। चलो आगे बढ़ते हैं और रिडॉक्स के कुछ क्वेश्चन समझ लो तो पूरा titration वाला पार्ट आपका कवर हो जाएगा। ध्यान से देखना जरा। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा था, number of moles of oxalate ion, मतलब ये, ठीक है, oxidise by one mole of MnO4 negative, मतलब आपका KMnO4, MnO4 negative लिखा हो या KMnO4 बात बराबर है, आयन इन एसिडिक मीडियम, ठीक है। ध्यान से देखना जरा, मैं क्या कर सकता हूं इसमें, सबसे पहले मुझे इसके मोल निकालने, इसके मोल दे रखे हैं, मतलब मुझे ये तो पता है कि रिलेशन ये लगना है, क्या, N1 into N factor one is equal to N two into N factor two. बस अगली लाइन में आंसर आ जाएगा आपका। मेन कहानी क्या है, एन फैक्टर निकालना, और ये आपको रिडॉक्स में आता ही है। कैसे, KMnO4 का या MnO4 negative का एसिडिक मीडियम में एन फैक्टर इसका, जिसको मैं टू बोल रहा हूं, ये तो आपको पता है पांच होता है, क्यों वन थ्री फाइव बना, ये आपको याद था रिडॉक्स में। चाहो तो आप निकाल लो, कैसे, प्लस सेवन से प्लस टू, कितने का चेंज है ये, पांच का चेंज है। क्लियर। अब देखना जरा ध्यान से, C two O four two negative में कार्बन का ऑक्सीडेशन नंबर निकालो, two x minus eight is equal to minus two, मतलब यहां आ गया प्लस थ्री, और सी ओ टू में कार्बन का क्या आ गया प्लस फोर, तो थ्री से फोर कितने का चेंज है, ध्यान से देखना, थ्री से फोर कितने का चेंज है, वन का, और यहां कितने कार्बन लगे हैं, दो, तो नेट चेंज कितने का, दो का। फिर सुन लो जरा, थ्री से फोर वन का चेंज, दो कार्बन, नेट चेंज दो का, तो ये दो क्या हो गया, एन फैक्टर वन।
अब बताओ जरा, इसको मैंने वन माना है तो इसके मोल मुझे निकालने हैं into one, sorry two, N factor one two है, है ना, is equal to K M N O four के मोल कितने हैं वन, या M N O four negative बात बराबर है, इंटू एन फैक्टर इसका कितना पांच, तो एन वन क्या आ गया five by two, that is two point five. समझ गए बात को कैसे लगाना है? एन फैक्टर निकालना आपको आना चाहिए, अगर एन फैक्टर नहीं आया तो ये सारे क्वेश्चन नहीं कर पाओगे। एन फैक्टर अगर नहीं आता है तो रिडॉक्स में जाओ, एन फैक्टर चेक करो कैसे निकालते हैं, बहुत आराम से सिखाया मैंने आपको, है ना। अगला, find the number of moles of KMnO4 needed to oxidize one mole of Cu2S in acidic medium. Again KMnO4 acidic medium में एन फैक्टर कितना होता है, इसी जैसा ही है, सेम टू सेम, मतलब पांच, ठीक है। इसको मैं बोल रहा हूं टू, इसको बोल रहा हूं वन, तो इसका एन फैक्टर कैसे निकलेगा? Cu2S में सल्फर माइनस टू है और कॉपर प्लस वन है, ध्यान से देखना जरा, कॉपर प्लस वन से प्लस टू कितने का चेंज, वन का, कितने कॉपर, दो, लेफ्ट साइड नेट चेंज दो का, माइनस टू से सल्फर कहां जा रहा है, प्लस फोर, कितने का चेंज, छह का, कितने सल्फर इधर एक, तो नेट चेंज छह का, छह प्लस दो, तो ये एन फैक्टर वन मान लेता हूं, छह प्लस दो कितना होता है आठ, तो ये इसका एन फैक्टर आ गया। के एम एन ओ फोर का पांच याद है मुझे एसिडिक मीडियम में। बस क्या करो, N one into N factor one is equal to N two into N factor two. बात समझ रहे हो जो मैं लिख रहा हूं? मैंने क्या करा, दोनों के मोल इंटू एन फैक्टर बराबर कर दिए, एन फैक्टर निकालना था, तो यहां कॉपर भी चेंज हो रहा है, सल्फर भी चेंज हो रहा है, तो जब दोनों ही चेंज होते हैं तो देखो प्लस वन से प्लस टू ऑक्सीडेशन और माइनस टू से प्लस फोर ये भी ऑक्सीडेशन, तो दोनों का इंडिविजुअल निकाल के ऐड कर देते हैं अपन। तो मैंने कॉपर का निकाला दो आया, सल्फर का छह आया, नेट हो गया आठ। अब मैं पुट कर रहा हूं, वन किसको माना मैंने, इसको, तो एन फैक्टर वन कितना है आठ, और C U two S one mole है, मुझे के एम एन ओ फोर के मोल निकालने हैं और उसका एन फैक्टर पांच है, तो एन टू क्या आ गया एट बाई फाइव। दो लाइन में आंसर आता है, बस आपको एन फैक्टर का नॉलेज होना चाहिए। अगला क्वेश्चन बहुत अच्छा है, बहुत ध्यान से देखना। How many moles of KMnO4 are needed to oxidize one mole each FeSO4 and FeC2O4 in acidic medium? ठीक है, FeSO4 में SO4 का ओवरऑल चार्ज माइनस टू है तो Fe plus two, KMnO4 again acidic medium है तो एन फैक्टर इसको मैं टू बोल रहा हूं, ये पांच है, वन थ्री फाइव बना, याद रखना, basic neutral acidic. Plus two से इसका Fe का क्या है यहां प्लस थ्री, कैसे निकाला, SO4 पर पूरे पर माइनस टू है, तो पूरे पर SO4 के ऊपर माइनस टू है तो टू एक्स माइनस सिक्स हो जाएगा क्योंकि तीन SO4 लगे हैं। तो दो से लेकर तीन कितने का चेंज है, एक का, कितने Fe है एक, तो नेट चेंज एक। लेफ्ट साइड देखना कितने Fe है, तो इन दोनों के इक्विवेलेंट बराबर करो, ये वन क्या आ गया एन फैक्टर वन, तो मैं लिख रहा हूं mole into N factor is equal to mole into N factor, सही है। अब देखो जरा मोल कितने हैं, के एम एन ओ फोर के मोल निकालने हैं मतलब एन टू निकालना है, और इसका एन फैक्टर कितना है पांच, एन वन कितना है वन मोल ईच, और एन फैक्टर इसका वन, तो एन टू क्या आ गया आपका, ये आ गया वन बाई फाइव, यहां से आया, अब यहाँ से भी निकाल लेते हैं एन टू, दोनों को ऐड कर देंगे, फाइनल के एम एन ओ फोर के आपके mole आ जाएँगे। अब मुझे एक बात बताओ, F E C two O four में एफ ई क्या है, प्लस टू, कैसे पता चला? क्योंकि सी टू ओ फोर के ऊपर माइनस टू चार्ज होता है और सी टू ओ फोर के ऊपर माइनस टू है तो कार्बन का क्या आ जाएगा, प्लस थ्री। ऑक्सीडेशन नंबर में बहुत अच्छे से सीखा था हमने ये, है ना। यहाँ एफ ई प्लस थ्री है और कार्बन क्या है यहाँ प्लस फोर। तो देखना जरा ध्यान से, पहली बात तो इसका एन फैक्टर टू, ये तो आपका पाँच हो गया एसिडिक मीडियम में। दो से तीन कितने का चेंज ऑक्सीडेशन हो रहा है, वन का चेंज, एक एफ ई नेट चेंज वन का, और तीन से चार कितने का चेंज, एक का, लेकिन दो कार्बन तो नेट चेंज दो का। बहुत आराम से, एफ ई में एक का चेंज था, कार्बन में एक का चेंज था, लेकिन कार्बन में दो से मल्टीप्लाई क्यों, क्योंकि दो हैं, एफ ई में एक से मल्टीप्लाई क्यों, क्योंकि एक है। तो दो प्लस एक, तो ये आपका एन फैक्टर वन आ गया, वन प्लस टू कितना हो गया, थ्री। तो अब मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ क्या, mole इंटू एन फैक्टर। तो mole into N factor is equal to mole into N factor, सही है। एन वन कितना है आपका, वन mole, एन फैक्टर वन कितना है, तीन, एन टू कितना है निकालना है, एन फैक्टर कितना है पाँच, तो एन टू कितना आ गया थ्री बाय फाइव। अब मुझे एक बात बताओ, यहाँ से N two one by five, यहाँ से N two three by five, तो नेट mole कितने आ गए, net moles of K M N O four, one by five ऊपर से और थ्री बाई फाइव नीचे से, टोटल हो गया फोर बाई फाइव। मेन कहानी है एन फैक्टर की, ये एन फैक्टर निकालना आपको आना चाहिए, अच्छे से सीखा है हमने ये, है ना, बताया था मैंने एन फैक्टर में, अब बस सिर्फ हम उसको अप्लाई कर रहे हैं। अगला क्वेश्चन बहुत अच्छा प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, how much amount of C U S O four dot five H two O, blue vitriol बोलते हैं इसको, नाम याद करना हो तो क्या बोलते हैं, blue vitriol, required for liberation of 2.54 gram I two when treated with K I. मतलब आई टू का वेट दिया है और इसका वेट निकालना है, मतलब इन दोनों के ग्राम इक्विवेलेंट बराबर कर दूँ, इसको वन इसको टू बोल रहा हूँ, तो क्या लिखूँगा, N one into N factor one is equal to N two into N factor two. अब एन फैक्टर निकाल लेते हैं, इसका निकाल लेते हैं, तो कॉपर सल्फेट में से सिर्फ कॉपर ऑक्सीडेशन नंबर चेंज कर रहा है, क्यों, प्लस टू से कहां जा रहा है ये, प्लस वन, तो दो से एक कितने का चेंज है, एक का, इंटू कितने कॉपर लेफ्ट साइड एक, तो नेट चेंज वन का, तो इसको मैं बोल रहा हूं क्या, एन फैक्टर वन, तो इसका वेट मुझे निकालना है, तो mole निकाल लूँगा फिर वेट आ जाएगा, वन आ गया। एन टू कितना है, कैसे निकलेगा, टू पॉइंट फाइव फोर वेट दिया है, ध्यान से देखना, two point five four divide by I two का molecular weight टू फिफ्टी फोर होता है, क्योंकि आई सिर्फ आई का atomic weight होता है वन ट्वेंटी सेवन, उसका डबल हो जाएगा two fifty four, into I two का एन फैक्टर, ध्यान से देखना जरा, जीरो से माइनस वन उल्टा चलना है, कितने का चेंज, एक का, कितने आयोडीन राइट साइड दो, नेट चेंज दो का। आप ध्यान से सुनो, यहाँ मैंने ये क्यों लिया, क्योंकि आई टू के आपको वेट दे रखा तो आई टू का एन फैक्टर निकालना पड़ेगा, लेफ्ट साइड से चलते तो के आई का एन फैक्टर आता, ठीक है, तो ये टू क्या आ गया आपका एन फैक्टर टू।
तो इंटू टू कर दिया, ये कट गया आपका, नीचे हंड्रेड आ जाएगा, पॉइंट हटाओगे तो, तो एन वन आ गया टू इंटू टेन की पावर माइनस टू, एन वन क्या आ गया टू इंटू टेन की पावर माइनस टू, ये एन वन आया। तो डब्ल्यू वन क्या आ जाएगा, कॉपर सल्फेट के molecular weight से मल्टीप्लाई कर दो, तो टू इंटू टेन की पावर माइनस टू और copper sulphate dot five H two का टू फोर्टी नाइन होता है, निकाल लेना कैसे, कॉपर का सिक्सटी थ्री पॉइंट फाइव होता है, ठीक है, सल्फर का थर्टी टू होता है, ऑक्सीजन का सिक्सटीन होता है, हाइड्रोजन ऑक्सीजन का आप जानते ही हो, तो पूरा पूरा निकालोगे ये आएगा। तो डब्ल्यू वन क्या आ गया टू फोर्टी नाइन का डबल फोर नाइनटी एट और इंटू टेन की पावर माइनस टू मतलब फोर पॉइंट नाइन एट ग्राम। मेन चीज क्या है आप ये समझ लो कैसे मैं फॉर्मूले लगा रहा हूं। एन फैक्टर वाला चीज आपको पहले से इसमें पता होनी चाहिए, मैंने एक बार फिर से निकाल के आपको बता दिए हैं। एन फैक्टर अगर आपको निकालना नहीं आते हैं तो आप फिर से एन फैक्टर निकालना सीख लो, वीडियो आपके पास पड़ा हुआ है रिडॉक्स का, ठीक है। एन फैक्टर वहां से पढ़ के आओ तो ये सारे क्वेश्चन बहुत ईजी हो जाएंगे आपके लिए, समझ गए बात को। तो ये कहानी थी titration वाली। अब कुछ और टाइप के titration भी होते हैं, जैसे back titration, double titration, आपके iodometric titration, वो होते हैं सिर्फ jeeadvanced के लिए। मेन वाले, neet वाले, सीईटी वालों को वो नहीं पढ़ने, ठीक है। तो ये जो titration है ये तो सबको पढ़ना है। अब जो बच्चे jeeadvanced के लिए फोकस कर रहे हैं वो हमारे अगले लेक्चर पर जाएं, ठीक है। अगला लेक्चर जो अपना आने वाला है वो लेक्चर होगा अपना titration स्पेशल केसेस के, back titration, double titration और iodometric titration, उस पर बेस्ड लेक्चर होगा वो, ठीक है। चलो फिर ये नोट करो आप और अच्छे से इसको रिवाइज करो। देखो मेन कहानी क्या है आपके रिवीजन की, आप रिवीजन करो। आपको कभी भी टाइम मिलता है ना तो आप अपना पुराना रिवीजन करो। जैसे कौन कौन से चैप्टर हमने इलेवेंथ में पढ़ लिए, एटॉमिक पढ़ लिया, mole पढ़ लिया, पीरियोडिक पढ़ लिया, केमिकल बॉन्डिंग पढ़ लिया, ठीक है, रिडॉक्स भी पढ़ लिया, अब अपन titration पे आ गए। तो कई सारे चैप्टर हम कवर कर चुके हैं। आपको ऐसा लग रहा है कि सिलेबस पीछे है तो बिल्कुल सिलेबस पीछे नहीं है, ठीक है। दो चार पांच लेक्चर ही हम पीछे होंगे, क्यों? पिछले कुछ दिनों से ही लेक्चर नहीं आ रहे हैं ना, मतलब दो चार पांच लेक्चर की बातें हैं। तो अभी अपन कंटिन्यू अगर लगातार लेक्चर डाल दिया हमने तो आपका सब कवर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, वो मैं करा दूंगा आपको, ठीक है। तो फिर से मैं आपसे बोल रहा हूँ, किसी भी प्रकार के कोई र्यूमर्स में ना पड़े, कोई कुछ भी बोल रहा है, अगर आप उनकी बात सुनकर अपना भविष्य खराब करना चाहते हैं तो उसके जिम्मेदार आप होंगे, क्योंकि आपको भी पता है कि कंटेंट सही कहाँ मिलने वाला है, ठीक है। मैं ज़्यादा बड़ी बात तो नहीं बोलूंगा, लेकिन इस बार जितने भी पेपर हुए हैं सब में मैंने जो पढ़ाया उसमें से मैक्सिमम क्वेश्चन आए हैं एग्जाम में, और लोगों ने क्वेश्चन सॉल्व किए हैं और बहुत अच्छे रिजल्ट भी आया है, और neet में भी एक्सपेक्टेड मार्क्स बहुत अच्छे आए हैं, ठीक है। तो रिजल्ट तो बेस्ट अपने पास ही है और अगले साल का रिजल्ट भी अपने पास ही है, ठीक है। बहुत अच्छा रिजल्ट आने वाला है नेक्स्ट ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी वन में, मैं पहले से ही बता दूं आपको, है ना, तो आपको पहले से ही पता होनी चाहिए कुछ चीज़ें। तो neet ट्वेंटी ट्वेंटी वन का और iit ट्वेंटी ट्वेंटी वन का अपने पास बहुत अच्छा रिजल्ट है, ठीक है। मतलब बच्चा बहुत मेहनती है, अभी नाम नहीं बताऊंगा, लेकिन जब रिजल्ट आएगा तो आपको खुद पता चल जाएगा, ठीक है। चलो फिर इसको नोट करो, मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में।